आज हम बात करेंगी तिहास को पढ़ना के साथ साथ उसमें समझ कैसे ब्रक्सित करना और इतिहास में अच्छे नमबर अच्छे श्कोर कैसे कर पाएंगे इतिहास को कैसे समझा जाए कैसे याद किया जाए क्या लिखा जाए क्या पढ़ा जाए और क्या क्या आपके लिए महत सजन कर सकते हैं कई बार इतिहास उनके लिए अधिक महत्रपूर हो जाता जिन्होंने इतिहास पड़ा हुआ है यह बहुत सारे सब्सक्राइब होते हैं जिनका यह बिशे भी होता है अब हम लोग आज इस वीडियो में जानेंगे हमिकılar क्या-का चैश्यों पड़नी है कैसे बीडियो के भी फानले की ख्रुद वीडियो कि यह बड़ा होने वाला है खुद को समेटे हुए पढ़ा है अब इस तरह के सवाल परिक्षाओं में नहीं आते इतिहास किसे कहते हैं इतिहास जन्वधाता कौन रहा है इतिहास की जरुवत किसले पढ़ी है अब हम लोग उन कांटेंट पर बात करेंगे जहां से परिक्षाओं में करमवारुप से सवा पहली बात है इतिहास कैसे पढ़ेंदे को पढ़ने की यह पिने की औरки हाज्ञाघ्या दॉपन ellas कड़ने की पढ़ने की इसलिए इतिहास की सुरुभात परहे लोग पासान काल से करते हैं उसकेδα इस तरह से एक अध्याई की तरफ बढ़ते हैं लेकिन शुरुवात्मी तिहास जब पढ़नी के प्रयास करते हैं उसमें संदेखकर हम घवला जाते हैं इसलिए अब हम लोग जो तिहास पढ़नी की शुरुवात करेंगे तो एक विशेश बात का ख्याल रखेंगे कि हम लोग उन टोपिकों को पहले पढ़ेंगे जहां साब की जिग्यासाय आजाएं और जहां से प्रशन जादा पूछे जाएं तिहास को पढ़ने के लिए आपके पास सबसे पहले आपका का पार्ट करब होना चाहिए अगर मैं प्राचीनी तिहास की बात करूँ तो लगभग यही आपके सेल्बस हैं इनीक इर्दगेर्द आपको पढ़ना है जिसमें प्रमुकुरूप से है आपका पासान काल, शेंदव सब्बता, वैदिक काल, महाजनपद, छहसोबीशी, मौरिकाल, मौरुत्तरकाल, गुपतकाल, गुपततरकाल मनि ये ऐसे टोपिक हैं जो आपके सेल्बस के एर्दगेर्द इनीक को पढ़ना है फिर भी आप अपना सेल्बस अपने सामने रख लें उस सेल्बस में आने वाले हर टोपिक को नोट डाउन कर ले ताकि जब हम पढ़ना सुरू करें कहां तक पैर पसार ना है वो चीजे अच्छी तरह से समझ में आज़ें दूसरी बात इसमें आती है कि धर जैसे अगर हम पासाण काल पढ़ेंगे तो यहां से प्रश्णों के संख्या प्राया काम आती है और जब यहां पासार काल सहे ना हो इसलिए इस वीडियो को हम लास्ट में पढ़ेंगे शरूवाथ आपकी पासा जांपाल सोनी चाहिए लेकिन हम कोशिस करेंगे कि आपको कुछ नया टौपिक से शुरूआत करेंगे और यहां से हम जो शुरूआत करेंगे आपके लिए शंदो सब्वेता से सुरुवात करेंगे शंदो सब्वेता के नाम से जानते हैं उसके वाद वैदिक काल पढ़ेंगे महाजनपत काल में देखेंगे किस तरह से उदय हुआ प्राचीन भारत में प्रश्णों की संख्या आप लोगों ने देखा होगा कि आपने पढ़ा भी होगा कि यार प्राचीन भारत ने एसन हिस्ट्री से प्रस्ण बहुत काम आते हैं इसलिए ज़्यादा तर भ्यरती से स्कीव कर देते हैं वक्यावल आजनिभात के तिहास या भारती राष्टी अंदोलन परते हैं अगर विगत वश्णों की प्रश्णों की बात करें तो यहां से परिछ्चामें प्रश्णों की संख्या कम हुए है कि यह सिरीज में हम अगर इस बात को लेकर आ जाएंगे कि हम प्राचीन इतिहास को करते हैं कि अधुनिक बात की तिहास पढ़ते हैं कहीं ने पैर से अपने हाथ से अपने पैर पर कुलाड़ी मारेंगे कि हर एक नंबर हर एक प्रश्णों के अपनी महत्वा होती है जब आ काफ़ें की बात करते हैं इसलिए कुछ लोग आपको इस बात के लिए क्या प्राचीन बात के नहीं पढ़ना है में परिक्षा की छत्र में जाते हैं तो आपके अस्तफल होने के सम्हाँना ज्यादा बढ़ जाती है इसलिए मेरी भीतिकत्रा है कि आप भारत की तिहास को समझना है और साथ ही साथ आपको नोट्स बनाते चलना है वो भी किसलिए क्यों वह भी हम आगए के टॉपिक में डिस्कस परियां प्रयाज करेंगे कि हम इतिहास की मौलिक समझ का मतलब क्या होता है अब यहां पर मौलिक समझ कौ इस तरह समझने का प्रयाज करेंगे कि हम इतिहास के बारे में कुस्तो जानते हों जैसे अगर कोई चोटा दसवाल पूर दे अगर किसी ने कह दिया कि AD क्या होता है अब आपको ये पता होना चाहिए AD क्या होता है अगर कोई कह दे BC क्या होता है तो आपको AD और BC में अंतर पता होना चाहिए अगर किसी वन से की बात की जाए मतलब इतिहास में आपको मौलिक समझ होनी चाहिए मतलब basic knowledge इतिहास का होना चाहिए और नहीं है तो आपकी इतिहास में दिल्चस्पी थोड़ी से कम होगी और आपको दिल्चस्पी को बढ़ाने के लिए आपको मौलिक समझ बिक्सित करनी होगी मानि इतिहास को समझने के लिए समय देना पड़ेगा तब जाकर आप इतिहास में बहतर अंक crashit कर पाएंगे सुरवात में ऐसे भिरती जिनकी मौलिक समझ इतिहास में नहीं होती उन्हें इतिहास बोरिम सा लगने लगता है लेकिन जब उसमें समझ बिक्सित कर लेते हैं, वह उन्हें एक मज़ेदार विश्यों में से एक लगने लगता है, और वह इस परिक्छा में इतिहास में बहतर अंग भी अरजीत करते हैं, इसलिए इतिहास पढ़ने के लिए आप प्रयाश्य कर सकते हैं, कि मौलिक समझ के लि कर आर तक की किताबों का चैन कर सकते हैं, जिससे इतिहास की थोड़ी समझ आपके अंदर आ जाएगी, इतिहास को थोड़ा जानने और समझने लगेंगे आप, उसके बाद इसमें आता है कि अब क्या करना है, कि अगर आपने अपनी समझ बिक्सित कर ली, अब अगला चलण अगला चलण आपके लिए है, कि बिगत प्रशनों के साथ, मैंने बिगत वर्षों में, जो आप परिच्छा के अप त्यारी कर रहे हैं, उसके उस आयोग के उस परिच्छा के जो आधार रस्तंब होते हैं, उनके इर्द गिल, पिछले प्रशनों मैंने पिछले परिच्छ जाते थे कई बार जब इतिहास को पढ़े लेंगे तो पुराने प्रश्ण आपको बड़े सरा लगते हैं फिर लगता है आज ही परिच्छों में कहां से प्रश्ण पूछ रहे हैं तो यहीं हमारी जो कमी है गैप है वह हम इस से सहने ऑनलाइन क्लास के माध्यम से हम उस गैप को भरने का प्रियाज करेंगे कुछ लोग कहते हैं मैं भी मानता हूं खुछ से पढ़े भी आपका सेलेक्शन नहीं होगा लेकिन अब वही बात नहीं पर आती है कि अब पुराने प्रश्णों के साथ साथ पुराने प्रश्णों को हल करना है और नए प्रश्ण जो आ रहे है उनकी समझ विक्सित करना है और साथ इससे आप आने वाले प्रश्णों के आयाम पर बल देना है कि अब परिक्षा में किस तरह के प्रश्णाएंगे इसके लिए आपको एक टीचर की जरुरत पढ़ती है का ध्यापक जरुरत पढ़ती है जो सायथ मैं आप किस कमी को और उस दोनों के आधार पर नए आयाम के तरह बढ़ेंगे अब प्रश्णों का ट्रेंड किस आधार पर होगा या वर्तमान में किस आधार पर ट्रेंड चल रहा है फिर आता है जैसे अगर बात करें इरायू क्या होता मतलब कुछ शब्दावलियां भी आपको ध्यान देन इसके लिए आप चोटी से डारी चाट का परयोग कर सकते हैं जो अपने हाथ पर मबाइल पर लिखकर एक एक दिन में बीच से पची पची शब्दालियों को पूरा कर सकते हैं कई बारे तिहास में शब्दालियों से भी प्रश्ण पूछे जाते हैं और प्राय लोग है किन यह कहरा है जBlueर्ट यस्ति गिफ्ट लेने के प्रक्रिया ठी प्रथा थी उससे हम इराई कहते थे एक स्वहह करना की काई तो हिएक माई प्रेज है अच्छे यह मंदरम क्या था अगर मंदरम की बात करें तो यह एक अस्थानी साशन जो होता था जिसे बंचायतीराज व्रवस्ता कहते हैं वह उस समय की मंदरम थी और अधानी यकाई थी वहीं मंडलम की बात करें तो मंडलम क्या था ये राज्य की बात करता है ये इस्टेट की बात करता है ये प्रांध की बात करता है वहीं पे घटिका क्या दिया है दच्चुन भारत में सिच्छा का केंदर था जिसे घटिका क्याते थे प्रहसीता क्या है तो इस तरह के सवाल स एकर देखा जाए तो इस तरह के प्रिश्णों को भी आपको समझना पड़ेगा जनना पड़ेगा मने सब्दावली इतिहास से बहुत माने रखती है और साथ इसाथ अब यहां से समझ में आ गया कि आपको मांचित्र का भी ज्यान होना जरूरी है और इसके लिए आप अगर भूगोल को किस तरह से इतिहास से जोड़ पाते हैं वह आपके लिए एक कहीं ने कहीं शेतु का काम करेगा अगर अधार पर होती है इसलिए भूगोल सेशन में मांचित्र भी आपके लिए जरूरी होती है इसलिए जब भी हम आपको भूगोल पढ़ाएंगे तो मांचित्र को भी लेकर हम काफी सिरियस रहते हैं मांचित्र की सिरीज को भी हम अथी तरह से पढ़ाने का प्रयाज करेंगे और हम कोसिज करेंगे कि हम भोगोल में ज्यादा तरह हम मानचित्र के अध्याय को ही फोकस कर उसके बाद हम थियरी के तरह बढ़ेंगे मतलब यहाँ पर भोगोल का इतिहास के साथ सम्बंद भी स्थापित करना होगा और कई बार इस तरह से जोड़कर सवाल पूछ सकता है इस तरह के सवाल आपके सामने आपके जहन में आएंगे मिलेंगे और आपको देखना भी पड़ेगा अब हम चलते हैं एक नए तरक्ति तो यह रण नीत ही होती है किस रण नीत के थाथ हमें आपको समझना है किस रण नीत के थाथ हम इतिहास को आगे बढ़ाना है तो हमने देखा कि पहले तो इतिहास की मौलिक समझ बिक्सित करने के लिए हम 6-7-8 के NCRT या CIT फोकस कर सकते ह जाथ जैसे कि मैंने ऐखेंपल में भी आपको दिखा दिया जैसे मैंने उपर क्या किया एक्जम से प्रयास किया ठांबे बिकत वर्टत्रों के साथ रखत प defect करना है और नए तरह के प्रश्ण कैसे आ रहे हैं और उसके आधार पर आने वाले प्रश्णों की अपने दिमाग के माध्यम से अपने सोच से उनकी भी आयाम बनाना है सब्दावलियों पर भी फोकस रखना है मांचित्र को भी जोड़ कर रखना है अब हम और आगे चलते हैं अब हमने देखा कि तिहास के लिए NCRT का प्रभाव क्या क्या है अब सवाल आता है कि सर हमें किताबे पढ़नी होगी हमें इतिहास के लिए कौन सी बुक पढ़नी पढ़ेगी क्योंकि सबी तहास कि कि किताबे होती है, सबी किताबे अपने आप पे बहतर होती है, लेकिन सवाल आता है, कि sir हम किस किताब को पढ़ें, या क्यों से किताब हमें पढ़ना चाहिए, उसके लिए मैं आपको एक खुद से बताना चाहूँगा, कि सबसे पहले आप NCRT को पढ़नी है फिर अपडेटेटेट पढ़नी है तो मेरा पूरा समय पढ़ने में चला जाएगा तो सबसे पहला इसके लिए ही मेरी जरुद पढ़ती वैसे आप सेलफ स्टेडी कर पाते हैं लेकिन इन कड़ी को जोडने के लिए आपको दुरगेश रिया इलनी बिर दुरगे सकते हैं जो नोट्स आपको साइद इसमें काफी मदद कर पाए क्योंकि समय बचाने के लिए और उसमें तुलना करना आपके लिए जरूरी है कौन-कौन से टॉपिक और उसको अलग पढ़ना और जो बचेगा अपने आप अलग करना फिर इसका अध्यन करना इन सब के होगी इसके नोट्स प्लब्द हैं आप चाहें तो घर बैठे भी प्राप्ट कर सकते हैं पीडियों प्लब्द में से प्राप्त कर पाएंगे तो यहां पर हमने देख लिया का प्रभाव क्या होता है उसके बाद मार्केट में जो भी किताबे आती हैं पढ़ सकते हैं क्यों करने के बाद आपको समझना जाएगा कि मार्केट में कौन सी किताबी अच्छी है कौन सी किताबी नहीं कौन से आपकी लूपी होगी क्योंकि अब आपकी मौलिक समझ बिक्सित हो चुकिए अब इतिहांस को आपने जानना पढ़ना समझना शुरू कर दिया है इसलिए कई बार आता है कि सर हम कैसे मान लए ओल्ड और न्यू इंसियाटी में भी कुछ अंतर होता है जैसे एक इक्जामपल की माध्यास में समझाने का प्रैस को प्रिष्ण है कि हडपा सबता के दोरान आयात की जाने वाले कौन सी कौन सी बस्तुए थी तो यह आपको न्यू इंसिय आप के लिए और न्यू इंसियाटी दोनों आपके लिए जरूरी है यह सेसन भी आपको बहुत जरूरी है और इसके लिए ही आपको मेरी ज़रूरत पढ़ती है और फिर भी मेरे साथ जुड़ने के बाद भी आपको सब्सक्राइब नहीं जाती है आगे मैं बात करूं किस और क्यों पढ़ना है इसके लिए आपको मेरी ज्यूत पढ़ेगी कि कौन-कौन से टॉपिक को ज्यादा पढ़ना है कौन-कौन से टॉपिक को कम पढ़ना है और किस टॉपिक पर अपना ज्यादा समय देना है किस टॉपिक पर अपना कम समय देना है क्योंकि इतिहास अपने आपको यह बात ध्यान रखना होगा कि आपको किस टॉपिक को कितना पढ़ना है कहां कहां से पढ़ना है क्या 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 छोड़ना है आपको काम करना है नो पढ़ने के बाद प्रिच्छा की जब नश्डी का जाएगी तब हमें सौट नोट प्ढ़ती है वह क्यों पढ़ती है? उस पर भी हम लोग क्या करेंगे? चरचा करेंगे और ध्यान देने का प्रयाश करेंगे फिर अधिक बल किस पर देना मनें किस टॉपिक पर ज्यादा बल देना इnt यादा बल देनी की मतलब जैसे चहसो बीस ज़ाम बात करें जैन धर्म और बॉत धर्म अगर हम देखें तो पासानकाल से कम पूछे जा रहे हैं वहीं मौरेकाल मौरत्तरकाल गुपत्ततरकाल से भी पूछे आते हैं कहीं से साथ पूछे आते हैं कहीं सब्दानी पूछे आती हैं कहीं किस संस्कृति अस्थापतिकला पूछे आते हैं इसलिए यह सभी आपके के हम लिए सन पढ़ेंगे जब प skilled और अब अधस के समझो और कैसे बहतर किया जाए यदि अब आता है सब्सक्राइब कर पाएंगे लेकिन अच्छे नहीं ला पाएंगे पर इक्षा जब बाहर निकलेंगे तब आपको लगएगा सर ये तो मुझे नया सवाल मिला इसको मैंने पढ़ा ही नहीं था इसलिए आपको तुलात्मक अध्यन की जुरत पड़ेगी तुलात्मक अध्यन का मतलब ये पूछ लिया कि सिंदुखाइटी सभिता वैदिक काल में क्या दोस् अस्थपत निकलना में क्या समानता है थी क्या समानता है नहीं थी या उत्तरवैदिकाल और वैदिकाल में क्या महत्यपूर्ण समानता है आपके नजर आती है खास कर ये रिटानिक जवाम अगर आपको हो या नसीक्यू में परो यो कूट वाले सवाल है तो कूट वाले सव करने के लिए यह क्या देगा कि यदि यह चोड़ा सवाल है और जेप की जगा दाराशी को भारत के साथ होता तो आज भारत की सिथी क्या होती बहुत बहुतेरे सवाल है तो मैंने एक्जेंपल के माद़र समझाने का प्रयाश किया कि आपको इस तहाज का तुलात्मक अध्यन संस्कृति जो होती है इतहास की वो तुला करने के लिए आती इतहास के संस्कीति को क्यों से जाद आती इतहासी कम हम लोग चलव सेशन सुरूख करेंगे सबुख यहां कि आपके विप्ट्राइब त्यारी होने वाली है उसके बाद साहित्य की वी इतिहास में बड़ी भूमका है खासका प्राचिनी इतिहास की बात करते हैं इसकी भूमका और ज्यादा बढ़े आती है अब साहित्य की भी कहीं निकमात्ति है क्योंकि कहीं जब हम समझने का प्रयास करते हैं साच्चों करते हैं इसलिए सबस्क्रार बिद्धर करें रहा द्यों कर लेंगे तुल्द करना करना आपको समझना जाएगा इतिहास में आपको किस प्रकार से तौलात्मगध्यन की जरुरत पड़ती है, फिर इतिहास का current affair आप सुनकर चौग जाएंगे कि इतिहास में current affair कहाता है, यह तो लगता है, सर जी पगला गया, क्या, इतिहास में कब से current affair रहें लगा, जी हाँ, इतिहास में भी current आते हैं, जै जैसे किसी टॉपिक पर पधान मंत्री चर्चा कर लें जैसे धौला वीरा हो गया या कुछ तिन पहले आपने देखा हो गया याद होगा लक्षदीब को लेकर पधान मंत्री जी ने जैसे कुर्सी लगा दी लक्षदीब पर लोगों की भीड़ वाउमर पड़ी थी तो कहीं कहीं वह भगोल था तो इतिहास जो चर्चा में अईसे अस्थाल व्यक्ति विसेश या उनका ऐसा कोई संबंद जिसका सीधा सीधा प्रत्यच इतिहासिक धरोवर्त हो तो वह भी प्राहे परिक्षाओं में सवाल की रूप में आते हैं खासकर इंटर्व्यू में भी के सवा पढ़ लिया सवाल ना है कई बार क्या हो गया आपने जो चर्चा हुई थी सवाल की जिन करेंट जो टॉपिक थी हाथ से जुड़े उन तर्थ्यों को पढ़ कर गए वहीं से परिक्षा में सवाल आ गए इसलिए बाद माने रखती है कि आपने क्या पढ़ा कहां से पढ़ा है इसलिए हमारा काम के ओले मांग दर्सका होने वाला है दूसरी बात टॉपिक के बाद प्रश्णों की भूंका और समझ कई बार टॉपिक हम लोग पढ़ लेते हैं फिर यह समझ में नहीं आता इस टॉपिक से प्रश्ण कैसे बनेंगे या टॉपिक तो पढ़ लिया इसक कि आपको भूलने न पाए जैसे लिपिया होती हैं कई बार मुद्राएं होती हैं कुछ सन ऐसे होते हैं जो समझ से परे होने लगती है खासकर जो नया भीरती इतिहास को पढ़ना जानना समझना चाहते हैं इसके लिए भी हम आपका पूरा शायोग करेंगे ताकि आप बहत हो ची तरह से तरह समझ में और आप इतिहास में रुचा के सास साथ इतिहास में अच्छे अंतिहास ऌलेकर आप सीरियस आइं और इतिहास पढ़ने कि क्ल आपको कि आपको कहां पर मिलेंगी उसके लिए आप लोग टेलीर सब्सक्राइब कर सकते हैं अब यहां पर हैं कि हम परिच्छाओं में आते हैं तो हमारे परे होते उसके लिए आपको समझना होगा और यह अच्छा करें कई बार क्या होता हैं टॉपिक को Concept को नहीं किलर कर पाते हैं और हम आगे बढ़े आते हैं तो कई बार लिखने का प्राक्टिस करेगा क्लास में ही आप नोट्स बनाते चलिएगा ताकि दुबारा जब उससे देखें ताकि दिमास में पूरी कहानी बन जाए इतिहास को कहानी की माध्यम से कर लेकर चलेंगे तो साइद आप इतिहास में बहतर और बड़ा श्कोर कर पाएं इतिहास में प्राक्टिस पर भी फोकस करना है प्रिवेसर प्रश्णों के साथ साथ अब जितना प्राक्टिस कर पाएंगे उतना आपके लिए अच्छा होगा उसके लिए बहुत सारी किताबे आपके बाजार में भी उपलब्द हैं तो अब यहाद तक इतिहास पढ़ेने के बाद और वीडियो को फेशबूक पर देख रहे हैं तो पेज़ को फालो करेंगा इस्टागराम पर देख रहे हैं इस चैनल के माद्यम से हम अपनी बातियाफ तक पहुंचाएंगे मेरे पक्तिकत इस्टाग्रम भी है दुर्गे जैश्वल सर उसे भी आप फॉलोग कर सकते वैसे आपकी मरजी अगर आपको कोई तुझाओ हो कोई फिडबैक को तुस वीडियो में कॉमेंट करके दीजेगा अगर आप चाहते हम आपके लिए वीडियो लेक्चर दे पर डे ल किन-किन नामों से जाना जाता है सिंदुगाटि से विता को और किन-किन नामों से जाना जाता है इसका जवाब कमेंट बॉक्स में कमेंट करके दीजेगा तकि मुझे लगे आपने हाथ तक वीडियो को देखा है यहां तक पढ़ा है यहां तक आपने शमझ लिया है तो ति जहां कि एक ईसी गाथा जहां से परिक्षाव में शवाल आए और आपकी रूची भी बने इस लिए इस इसे कि अध्ण की महत्तिवाथ बढ़ते जाएंगे इसे इंटर्वी में सवाल किस तरह साते हैं जहां इंटर्वी हो जैजिनिक आपकी परिक्षा में नहीं या उनके प लेकर चलने का प्रयाद करेंगे पहले हम पूरे इतिहाद पर फोकस करेंगे तथ्यों को पढ़ लेंगे और आप भी साथ प्रीवेसर पेपर पर विध्यान दीजेगा यह आपकी वह इतनी जिम्हेदार है जितनी की मेरी अगर आपका कोई सवाल हो तो फड़ा वट पुछ ल अगर आपको कहीं ना मिले उच्छा से बारत तक इलनी बिद्रगेश के आप पर है या उसकी पीडिया भी आप इलनी बिद्रगेश के इस ऑफिस के नंबर पर कॉल करके आप जानकारी ले सकते हैं और यहां से जान सकते हैं तो इतिहास में मुझे लगता यहां तक समाज आ इसलिए टॉपिक को सारे पढ़ने हैं कोई नी छोड़ना है किसी में गहराई तक जाना है किसी मुग पर तैर कर निकल जाना है कहीं बीच में डुबकी लगाना है और किनारे से हाथ पर धुल कर चले आना है तो इसी तिहास के सेरीज में हम इन बातों का भी ध्यान सब्सक्राइब करें साथ में नोट्स बनाते रहेगा और आपको इतिहात चिरीश पढ़ना आए तो अपने साथ साथ पिन प्लेन कौपी को सकता कई क्लार के पिन ले ले ताकि हमारे दिमाग कलरफुल चीजों को जल्दी याद करता है ऐसा मानिता है दूसरी बात यह है कि जो आपके पास मांचित्र होना चाहिए भरत का मांचित्ज बिस्रु का मान putting आपके पास हो और उसकी प्राकिति और प्राकितिक बिश्र की मान चित्र सता करें उनका डागराम झेखते चले ताकि आपके दिमाग में वह फीर्ड होता चला जाए खास कर जो अस्थपति कला की बात करते हैं जब हम उसके ब्यापार के अंदरों की बात करते हैं तब हमें मांचित पढ़ती वैसे बहुत सब्सक्राइब करेंगे इसलिए इसमें भुगोल से न जुड़ते हुए भी इसका जुड़ाओ आपके लिए क सब्सक्राइब करेंगा अगर आपने वीडियो को शेयर किया है तो आपको दिल से थैंक्यू जै हिंद जै भारत अगर आप कॉमेंट करते हैं तो हम आपके लिए डे वाइडे ये आपके जिस तरह से पैटर्न हम लोगों ने पढ़ा है इस पैटर्न पर डेलिग डेली क्लास लेकर आएंगे ताकि आपके सेलेक्शन के संभावना है नित्रत दिन बढ़ती जैंद थैंक्यू बाइबाई जैंद ठीक है थैंक्यू आप सभीका